नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं nifty के टेक्निकल व्यू के बारे में। nifty के चार्ट्स को जानेंगे, इसका एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का लेवल जो टूट चुका है उसके बारे में बात करेंगे और F I I D I S की क्या एक्टिविटी रही है उसको भी जान लेंगे और कौन सा है वो नेक्स्ट सपोर्ट जो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। तो चलिए बात करते हैं nifty के बारे में। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं F I S and D I S के एक्टिविटी के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि एफ I S की जो नेट वैल्यू निकल कर आती है 11 जून 2020 की, वो है 805 करोड़ नेगेटिव, यानी कि उन्होंने 805 करोड़ का माल आज बेचा है। कई दिनों से ये माल ले रहे थे, लेकिन हम आज का और कल का अगर डेटा देखें तो हमें पता चलेगा कि एफ I S लगातार दो दिनों से सेलिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर डी I S के बारे में बात करें तो 11 जून 2020 को उन्होंने 874 करोड़ का माल बेचा है। तो आप समझ सकते हैं कि बाजार आज 2% क्यों गिरी थी। तो एफ I S और डी I S ने दोनों ने अपने माल को कम किया है, दोनों ने सेलिंग की है। तो अब देखते हैं nifty के चार्ट्स पर कैसी मूवमेंट दिखाई दे रही है, कौन से है वो इंपॉर्टेंट लेवल्स जो हमें आगे आने वाले दिनों में दिखाई दे सकते हैं। nifty के बारे में बात करने से पहले जरा देख लेते हैं कि डाउ जोन्स की क्या हालत हो रही है। तो आप देख सकते हैं डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज है 4% नीचे। आप देख सकते हैं 1000 पॉइंट्स की गिरावट देखने को मिल रही है डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज में। काफी ज्यादा तेजी देखने को मिली थी। अगर हम 1 मंथ या 6 मंथ का चार्ट देखें तो आप देख सकते हैं काफी ज्यादा ऊपर निकल चुका था और लास्ट 5 दिनों में तो काफी ज्यादा तेजी दिखा चुका था ये, लेकिन अभी इसमें अच्छी खासी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। 3.99% ये नीचे जा चुका है। तो ऐसी सिचुएशन हमें कल देखने को मिल सकती है हमारे nifty में भी। तो फिर भी हम कौन से सपोर्ट्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं और कौन से लेवल्स और टारगेट्स हो सकते हैं उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो चलिए चलते हैं nifty 50 के चार्ट्स पर।
तो आप देख सकते हैं कि हम nifty 50 के चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि 12,000 का लेवल टूटने के बाद इसने 7,500 के आसपास सपोर्ट लिया। उसके बाद हमें अच्छी सी तेज़ी देखने को मिली है, साथ ही साथ थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला था, लेकिन ओवरऑल ये ऊपर ही जाता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आज के कैंडल के बारे में बात करें तो उसमें जान लेंगे कि कहाँ पर ओपनिंग हुई थी, कहाँ पर क्लोजिंग हुई थी। आज के कैंडल के बारे में भी जान लेते हैं। तो जो ओपनिंग हुई थी वो हुई थी 10,094 के ऊपर, जो हाई बना था वो था 10,111 पर। तो आप समझ सकते हैं ओपनिंग और हाई ज़्यादा दूर नहीं थे, एक दूसरे के आसपास ही हुए थे। अगर बात करें आज के लो की तो वो हुई थी 9,886। अगर आज की क्लोजिंग के बारे में बात करें तो वो हुई है 9,910 पर। तो आप समझ सकते हैं कि जो लो है और आज का क्लोजिंग है वो काफ़ी नज़दीक है, यानी कि अपने टुडेज लो के आसपास ही इसकी क्लोजिंग भी हुई है। अब बात करते हैं अलग-अलग लेवल्स के बारे में।
तो आप देख सकते हैं कि पिछले छः दिनों से ये अपने 100 डेज़ के ईएमए के ऊपर ही ट्रेड कर रहा था। जो ब्लू लाइन है वो है 100 डेज़ का ईएमए। पिछले छः दिनों से ये यहाँ पर ही ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया था, वो लेवल को तोड़ने की कोशिश नहीं कर रहा था। अगर हम कल की कैंडल देखें तो वहाँ पर भी हमें वही दिखाई देता है, टेन हंड्रेड डेज़ के ईएमए के ऊपर सपोर्ट लेने के बाद ये थोड़ा सा तेज़ी दिखा चुका था। लेकिन अगर हम आज की कैंडल देखें तो अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। जो हंड्रेड डेज़ का ईएमए कैलकुलेट होकर आता है वो है टेन थाउजेंड फोर्टी वन का, और हम अगर इसका क्लोजिंग देखें तो वो है nine thousand nine hundred and ten पर। तो हम समझ सकते हैं कि हंड्रेड डेज के काफ़ी नीचे आ चुका है। जो नीचे के एवरेजेस हमें दिखाई दे रहे हैं वो है 50 डेज़ का ईएमए जो कि निकल कर आता है nine thousand six hundred and twenty eight, twenty days का ईएमए जो कि है nine thousand seven hundred and three। अब मैं आपको आरएसआई का लेवल भी बताना चाहूँगा। तो जो आरएसआई का नंबर निकल कर आ रहा है वो है 58.27। तो आप देख सकते हैं आरएसआई काफ़ी ऊपर निकल चुका था, लेकिन ग्रेजुअली वो नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर बात करें एमएसीडी के बारे में तो आप देख सकते हैं एमएसीडी ने हमें बुलिश क्रॉसओवर दे दिया था, लेकिन अभी ऐसी सिचुएशन हो रही है कि आगे आने वाले दिनों में एक बियरिश क्रॉसओवर देखने को मिल सकता है। अगर बात करें बॉलिंजर बैंड के बारे में तो आप देख सकते हैं पिछले काफ़ी दिनों से ये बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड के आसपास ही ट्रेड करता था, लेकिन अब ये अपने मीडियन के आसपास आने की कोशिश कर रहा है, ऐसा दिखाई देता है। अपर बैंड कैलकुलेट होकर आता है ten thousand four hundred and ninety four। Median के बारे में बात करें तो वो है nine thousand five hundred and forty four। अगर लोअर बैंड के बारे में बात करें तो वो है eight thousand five hundred and ninety three। अब मैं आपको पिवट पॉइंट्स भी दिखाना चाहूँगा, वहाँ पर कैसी सिचुएशन है वो भी बताना चाहूँगा। जो पिवट लेवल निकल कर आता है वो है 9328। आप देख सकते हैं काफ़ी रेजिस्टेंस को ये तोड़ चुका था, इस रेजिस्टेंस के लेवल के भी ऊपर निकल चुका था, लेकिन वहाँ पर सस्टेन नहीं हो पाया nifty और वापस नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर इससे भी नीचे के सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो पिवट लेवल के नीचे एक सपोर्ट दिखाई देता है जो है नाइन थाउजेंड फिफ्टी एट का सपोर्ट, और उससे भी नीचे जाए तो 8536 का सपोर्ट भी निकल कर आता है। अब मैं आपको वीकली चार्ट्स पर भी दिखाना चाहूँगा कि कैसी सिचुएशन बनी हुई है। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग वीकली चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि जो इस वीक की कैंडल है वो काफ़ी ऊपर ओपन हुई थी। तो आप देख सकते हैं जो ओपनिंग हुई थी वो हुई थी 200 वीक्स के ईएमए के भी ऊपर। तो आप समझ सकते हैं अच्छी खासी स्ट्रेंथ डेमोन्स्ट्रेट करता था ये वीक का कैंडल, लेकिन अभी भी ये वीक कंप्लीट नहीं हुआ है। फ्राइडे के दिन में क्या होगा ये हम बता नहीं सकते हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा फिर से रिकवरी हो जाए इसकी पॉसिबिलिटी कम ही बनकर आती है। तो आप देख सकते हैं कि जो क्लोजिंग हुई है आज के हिसाब से वो हुई है 20 वीक्स के ईएमए के भी नीचे। तो आप समझ सकते हैं ओपनिंग हुई थी 200 वीक्स के ईएमए के ऊपर और क्लोजिंग हुई है 20 वीक्स के ईएमए के भी नीचे। तो ये एक साइन है वीकनेस का। अगर हम पिछले वीक के कैंडल को देखें तो आप देख सकते हैं कि 20 वीक्स के ईएमए के ऊपर क्लोज हुआ था, तो ऐसा एक्सपेक्टेड ही था कि हमें थोड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी और ऐसा ही हुआ, तेज़ी देखने को भी मिली। 200 वीक्स के ईएमए के ऊपर ओपन हुआ लेकिन वो सस्टेन नहीं हो पाया और क्लोजिंग वापस 20 वीक्स के ईएमए के नीचे ही होती हुई दिखाई दे रही है। अब मैं आपको अलग-अलग सपोर्ट्स के बारे में बताना चाहूँगा कि nifty कहां पर सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे सकता है।
तो आप देख सकते हैं कि 100 डेज़ का ईएमए तो टूट ही चुका है, लेकिन उसके बाद जो हमें एवरेजेस दिखाई दे सकते हैं वो है 50 डेज़ का ईएमए और 20 डेज़ का ईएमए, जो कि कैलकुलेट होकर आते हैं टू नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास और 9600 के आसपास। और साथ ही साथ मैं ये भी बताना चाहूँगा कि बॉलिंजर बैंड का जो मीडियन है वो होता है 9548। तो ये जो ओवरऑल लेवल है इसे हम कंसिडर कर सकते हैं एज अ सपोर्ट। तो जो 9500 से 9700 का लेवल बनकर आता है ये ओवरऑल सपोर्ट बन सकता है nifty के लिए फॉर द शॉर्ट पीरियड. अगर बात करें इसके भी आगे की, इससे भी ज़्यादा गिरावट हो जाती है तो कहाँ पर सपोर्ट ले सकता है, तो आप देख सकते हैं पिवट लेवल जो बनकर आता है वो है 9328। अगर ये सारे सपोर्ट टूट जाते हैं, 9500 के भी नीचे आता है, तो इस लेवल पर हम सपोर्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। टेक्निकल एनालिसिस से यही पता चलता है कि यहाँ पर nifty सपोर्ट ले सकती है। अगर ये लेवल भी टूटता है तो 9058 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर दिखाई देता है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि nifty कहाँ पर भी जाए, लेकिन हमें अपना होराइजन स्ट्रॉन्ग रखना है, हमारे जो स्टॉक स्पेसिफिक रहना है, अच्छे स्टॉक्स को अच्छे वैल्यू पर हमें बाय करना चाहिए, अच्छे अच्छे सपोर्ट्स पर बाय करना चाहिए। उन स्टॉक्स के बारे में मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.